कानपूर के बिक्रु कांड को अंजाम देने वाले गैंग्स्टर विकास दूबे की एंकाउंटर के बाद से लगतार मामले में नए मोड आ रहे हैं BJP MLC उमिश दिवेदी ने सकूर ले कर अब CM योगी को लेटर लिखा है लेटर में MLC ने कांड़ पुलिस पर कई गंभी रारूप लगाए हैं साथी BJP MLC उमिश दिवेदी ने इस मामले को ले कर CM योगी से मुलाकात भी की है बीजेपी मलसी उमेश दिवेदी ने लेटर में पुलिसिया कारवाई पर सवाल उठाए है दिवेदी ने लेटर में कानपूर पुलिस पर विकास दूबे के परिवार को परिशान करने का अरोप लगाया है और तो ओल लेटर में ये भी लिखा है कि पुलिस पैसों के लिए परिवार को ना सिर्फ वसा रही है बलकि लगातार उन्हें प्रताडिक भी कर रही है विकास दूबे के परिवार को बेवजा परिशान किया जा रहा है ऐसा लेटर में लिखा गया है बता देव विकास दूबे के एंकाउंटर के बाद से योगी सरकार पर लगातार आरोप लग रहे हैं इसी बीच बीजेपी नेता के लेटर से फिर मामले को लेकर राजनीती काफी गर्मा गई है न्यूस डेस्ट राजन की बाद से लिए और वार्मा एंकाइब बाद लेटर ॉड़ाज़्ा बाद से लिए अगया गई है